हाय गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनकम। सुबह नहीं आ पाया मैं आपके सामने वीडियो लेकर क्योंकि बहुत बिजी चल रहा है शेड्यूल और ओपीडी काफ़ी है तो समय नहीं मिल पाया। अ, लेकिन आज मुझे अ, पता चला एक ऐसी प्रॉब्लम का, काफ़ी लोगों ने मैसेज किया सर इस पे वीडियो बनाइए, एक नई प्रॉब्लम पता चल रही है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मिस्टीरियस डेथ जो हो रही है एक ऐसी बीमारी से जिसका अभी तक पता नहीं चल पाया है, और ये हो रही है चंडीगढ़ में और उसके आसपास के इलाकों में, चंडीगढ़, पंचकूला, पिंजौर और कालका। तो ये जो आसपास के हिमालय से पहले, सॉरी हिमालय कह रहा हूँ, हिमाचल से पहले का जो एरिया है, और उसी एरिया में ऐसा सब कुछ हो रहा है। पंचकूला के सेक्टर छः में और ऐसा हो रहा है, और ये बताया जा रहा है कि बेड्स फुल हुए पड़े हैं, जगह नहीं है। रोज़ की गवर्नमेंट हॉस्पिटल में 800 से ऊपर पेशेंट फीवर के आ रहे हैं और बहुत बुरा हाल है। पंद्रह डेथ हो गई हैं पिछले महीने में, और एक ही सेक्टर में छः छः डेथ हो चु-, हो चुकी हैं कई जगहों पे। तो कुल मिला के कहानी बहुत चिंताजनक है, बिल्कुल है, और अभी तक कारण पता नहीं चल पाया है। लेकिन जो सिम्टम्स हैं, जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, वहाँ पे मैं आपको बता सकता हूँ कि आखिर ये क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जनरली जो सिम्टम आ रहे हैं लोगों को वो हाई ग्रेड फीवर है, बॉडी एक है, और साथ में प्लेटलेट काउंट कम हो रही हैं, और कईयों को ब्लीडिंग टेंडेंसी भी है, ब्लीडिंग हो जाती है, नाक से ब्लीडिंग हो गई, नीचे से हो गई, दिमाग में हो गई, कहीं से भी ब्लीडिंग हो रही है, क्योंकि प्लेटलेट काउंट कम होती है तो ब्लीडिंग हो जाती है, <coughs> और लो ब्लड प्रेशर। लेकिन अ, अब ये सारे जितने भी सिम्टम है प्लेटलेट काउंट लो होने के, लो बीपी, ये ज़्यादातर पेशेंट डेंगू टाइप के फीवर में होते हैं, डेंगू में, और बरसातें अभी ख़त्म हुई हैं, लेकिन टेस्ट में डेंगू आ नहीं रहा, टेस्ट में डेंगू नहीं आ रहा। और एक कुछ और अजीब बात देखी गई कि कुछ पेशेंट ऐसे थे जिनकी डेथ सडन हुई और उनमें प्लेटलेट काउंट भी कम नहीं थी, सडन, अचानक। और कुछ पेशेंट घबराहट बेचैनी करके आए, फीवर के साथ घबराहट बेचैनी। मैं सच बताऊं, मेरी पूरी लाइफ में, मैं आज आपको एक, पता नहीं इसमें मैं, मैं कुछ कर भी नहीं सकता हूं, प्रायश्चित भी नहीं कर सकता हूं। मेरी ज़िंदगी में एक बार एक पेशेंट के साथ ऐसा हुआ है। उस पेशेंट को क्या हुआ था, उसके बेटे को, अब इससे, इससे कोरिलेट कर पाना बड़ा अजीब सी बात है, मैं जो किस्सा सुनाने जा रहा हूँ, पाँच छः साल पुरानी बात है, पाँच साल तो हो गए होंगे। उसके बेटे को फीवर था, बेटे को टाइफाइड निकला, वो बेटे को रोज लेकर आता था और इंजेक्शन लगवा के बेटा ठीक हो गया। अब जब वो बेटा ठीक हो गया तो उसने मुझे बोला, डॉक्टर साहब मुझे भी देख लो। मैंने कहा तुम्हें क्या है? कहता मुझे भी फीवर आ रहा है। मैंने कहा कब से? कहता चार पाँच दिन से। मैं कहा तुम तो अपने बेटे को लेके आते थे हर रोज, तो तुमने तब क्यों नहीं बताया? अब उसका टेस्ट कराया तो उसका भी टाइफाइड निकला, उसको एडमिट कर दिया, पेशेंट ठीक था काफ़ी हद तक। और उन्होंने संडे का दिन था, मैं राउंड लेने गया तो मुझे बोलता पेशेंट कि सर मेरी छुट्टी कर दो, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। तो मैंने कहा नहीं, पता नहीं मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। मैंने कहा तुम्हारी प्लेटलेट काउंट थोड़ी सी लोअर साइड में है, नॉर्मल से थोड़ा सा लोअर थी, एक लाख के आसपास। तो मुझे ये बात खटक रही थी कि मैंने जनरली टाइफाइड में प्लेटलेट काउंट मैंने कम नहीं देखी है। तो मेरे दिमाग में ये बात खटक रही थी। तो मैंने उसको बोला कि नहीं, आज छुट्टी नहीं करूँगा, मैं तो ये कल मैं सुबह बात करूँगा तेरे से। मैंने उनको टाल दिया। आप यकीन मानेंगे, मैं घर गया, बिल्कुल ठीक पेशेंट था। घर जाते ही मेरे पास फ़ोन आया पंद्रह मिनट के बाद कि डॉक्टर साहब वो पेशेंट को घबराहट हो रही है और वो कोलैप्स कर गया। पेशेंट कोलैप्स कर गया, अचानक घबराहट हुई और कोलैप्स कर गया और डाइड, सडन डाइड, डेथ। तो लाइफ में सिर्फ एक पेशेंट था और जिसको हम उसको सेव नहीं कर पाए। लेकिन यहाँ पे ये जो चीज़ें हो रही हैं, मैं सच बताऊँ, मैंने लाइफ में एक दो पेशेंट और भी देखे हैं सीरियस, जहाँ पे घबराहट बेचैनी, फीवर के साथ घबराहट बेचैनी को मैं कभी भी लाइटली नहीं लेता हूँ। रीज़न ये है कि आखिर अगर उनकी प्लेटलेट काउंट भी कम नहीं थी, उनका बीपी भी लो अगर नहीं था, तो अचानक उनकी डेथ कैसे हो गई? भाई एक तो ये हो सकता है कि सडन बीपी लो हो गया हो और पेशेंट शॉक में चला गया हो और डेथ हो गई हो, ये हो सकता है कि ठीक से किसी ने देखा ना हो। दूसरा, पेशेंट, ऐसे पेशेंट्स में cardiomyopathy, sorry cardiomyopathy, myocarditis, myocarditis एक प्रॉब्लम होती है जहां आपका इन्फेक्शन, जनरली वायरल इन्फेक्शन में बहुत ये चीज़ कॉमन है दूसरे इन्फेक्शन से, कि इन्फेक्शन सीधा हार्ट में चला जाता है, हार्ट की मसल में चला जाता है और कई बार बड़ी बड़ी प्रॉब्लम कर देता है, सडन डेथ भी हो सकती है। अ, तो एक रीज़न ये भी हो सकता है कि हार्ट पे असर कर गया हो वायरस, वायरस वहाँ चला गया हो। लेकिन अ, ये कॉम्प्लिकेशन जनरली इस तरह के फीवर में यही होती हैं, डेंगू में भी यही कॉम्प्लिकेशन होती हैं कि कई बार पल्स भी स्लो हो जाती है, उनकी 40-50 पे पल्स आ रही होती है डेंगू के पेशेंट में, लेकिन वो सब ठीक हो जाता है ज़्यादातर पेशेंट। तो अगर देखा जाए तो काफ़ी चीज़ें मिलती जुलती भी हैं और कुछ चीज़ें अलग भी हैं, जैसे कि कई लोगों का प्लेटलेट काउंट नॉर्मल था जिनकी डेथ हुई, ठीक है। तो मैं डेंगू में, अगर ये डेंगू नहीं है तो डेंगू टाइप का ही कोई वायरल फीवर है, ये बात ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि ये मैंने भी अपने एक्सपीरियंस में देखा है, कोई ज़रूरी नहीं है कि डेंगू टेस्ट पॉजिटिव आए, प्लेटलेट काउंट नॉर्मल नहीं होती, लो होती हैं, सारे टेस्ट करा लो सब नॉर्मल आ रहे हैं, लेकिन प्लेटलेट काउंट लो आ रही है, पेशेंट बिल्कुल वैसे ही प्रेजेंट कर रहा है जैसे डेंगू का पेशेंट प्रेजेंट करता है। तो कोई ऐसा ही वायरस है जो डेंगू की तरह प्रेजेंट कर रहा है, या फिर कोई डेंगू का नया स्ट्रेन आ गया है जो नहीं पकड़ में आ रहा है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जहाँ हालांकि जो पॉसिबिलिटीज़ और रखी गई हैं कि कोई ट्रॉपिकल डिजीज ना हो, डेंगू तो है ही है, स्क्रब टाइफस ना हो, या वायरल, जो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कोई ऐसा वायरल फीवर जो डेंगू टाइप का ही कोई आ, डेंगू की तरह ही प्रेजेंट कर रहा है, या वो डेंगू का नया स्ट्रेन है या फिर डेंगू की तरह प्रेजेंट कर रहा है। और ये ऐसा नहीं है कि हम पहली बार ऐसा देख रहे हैं, ये मैं अपने एक्सपीरियंस लाइफ में कई बार ऐसा देख चुका हूँ इस तरह के पेशेंट जहाँ पे पेशेंट वायरल फीवर करके और सेम प्रेजेंटेशन डेंगू टाइप का होता है, बॉडी में पानी भी भर गया, ये भी हो गया, वो भी हो गया है, लेकिन टेस्ट में डेंगू नहीं आ रहा है। तो देखो, डायग्नोसिस तो जरूरी होती ही होती है, लेकिन ट्रीटमेंट तो सेम उसी लाइन पे ही है जिस पे डेंगू का ट्रीटमेंट है, क्योंकि डेंगू में भी कोई ट्रीटमेंट नहीं है अगर देखें तो। हम क्या करते हैं, हम ट्रीटमेंट में, ट्रीटमेंट क्या है, बेड रेस्ट, पानी खूब पिलाओ और सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, पैरासीटामोल दो, पेन किलर बिल्कुल ना दो, और अगर कॉम्प्लिकेशन होती है तो उसका इलाज है, प्लेटलेट काउंट रेगुलर चेक करते रहो, ज़्यादा डाउन है तो प्लेटलेट एडमिट कराना पड़ता है, पचास हज़ार से अगर कम प्लेटलेट काउंट आ गई है तो तो एडमिट भी कराना पड़ता है, बीस हज़ार से कम है तो देनी भी पड़ सकती हैं। और बीपी लो मत होने दो, रेस्ट बहुत ज़रूरी है। लोग रेस्ट नहीं करते हैं, फीवर में काम करते रहते हैं, ये सबसे खतरनाक है। रेस्ट बहुत ज़रूरी है। और अगर बीपी डाउन है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाओ, और डॉक्टर के टच में तो आना भी चाहिए, वैसे भी डॉक्टर के कॉन्स्टेंट टच में रहना चाहिए। तो अभी प्रॉब्लम क्या है कि अभी कोविड से हम लोग निकले नहीं हैं, कहीं ना कहीं कोविड ने हमारी इम्यूनिटी को मुझे लगता है कि ऑल्टर कर दिया है, इम्यूनिटी हमारी कम कुछ चेंज हो चुकी है, जिसकी वजह से ये नई नई चीज़ें हो रही हैं, नई सडन कार्डियक डेथ हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो कोविड कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी को इतना चेंज कर चुका है जहां हमें नहीं पता आने वाले कल में कौन सी मुसीबत कब आएगी। लेकिन ये जो अब मुसीबत आई पड़ी है, स्पेशली पंचकूला, पिंजौर, कालकाजी, चंडीगढ़, तो ये एक प्रॉब्लम, बड़ी प्रॉब्लम है और कहीं ये बाकी जगहों पे भी ना फैले। हालांकि मुझे अभी ऐसा आ, कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि अब ये नहीं पता कि वहाँ पे बारिश कितनी हुई थी। ये अगर पता चल जाए कि वहाँ पे कितनी बारिश हुई है उस एरिया में, जिससे कि क्या ये मच्छर से हो रहा है, है ना, हो, हो सकता है कि मच्छर से ही हो रहा हो ये, तो क्या ये किस चीज़ से हो रहा है ये भी कह पाना मुश्किल है। लेकिन अगर उन एरिया में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है पिछले आ, महीने के अंदर अंदर या दो महीने के अंदर अंदर, तो हो सकता है कि कोई ऐसा मच्छर या उसी टाइप का वायरल फीवर, डेंगू टाइप का ही कोई हो रहा हो। तो लेकिन क्या अब सबसे बड़ा सवाल है कि क्या इसका असर बाकी इंडिया में भी होगा, क्या बाकी जगह पे भी फैल जाएगा? होना नहीं चाहिए, प्रे करो कि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये कोविड से भी भयंकर डिजीज है। क्योंकि जहां सडन प्रॉब्लम होती है बिना रीजन के, बिना बताए, या तो ये भी नहीं है कि भाई ऑक्सीजन कम है तो हम ऑक्सीजन दे दें, ये कर दें, वो कर दें। हालांकि डेल्टा में भी ऐसा था, हम लोग हमारे हाथ खड़े हुए थे। तो सिर्फ ये प्रे करें कि भाई ये जो सडन प्रॉब्लम है इसको कैसे, सडन डेथ जो हो रही है ये कैसे रोकी जाए। मेरा ये मानना है कि जब पेशेंट आपके पास फीवर का आता है, सारे टेस्ट पहले दिन दूसरे दिन पे सारे टेस्ट कराएं, डेंगू का भी कराएं, और अगर टेस्ट रिपीट भी करने पड़े दो दिन बाद फिर रिपीट करें। उसके साथ एक दो तीन टेस्ट मैं और बता रहा हूँ, एबीजी, एबीजी गैसेस का टेस्ट होता है, आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस, ये जरूर कराएं, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस में देखा कि इसमें भी गड़बड़ी होते हुए। दूसरा ईसीजी आते ही कराएं पेशेंट का, ठीक है, उसके वाइटल अच्छे ढंग से चेक करें, बीपी अच्छे ढंग से मॉनिटर करें। अगर आपको लगता है बीपी लोअर साइड में है तो उसको एडमिट कर दें तुरंत और रेस्ट करें। और टेस्ट में अगर मैं बोलूं तो आ, मैंने जैसे बताया ECG, arterial blood gas analysis और इकोकार्डियोग्राफी। अब अगर सडन प्रॉब्लम हो रही है तो हर पेशेंट का इको भी होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। जो पेशेंट एडमिट हो रहे हैं उन सब का इको होना चाहिए कि कहीं कोई मायोकार्डाइटिस का एलिमेंट तो नहीं है, कोई सडन प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। तो अब वो तो डॉक्टर ही बताएंगे किस पेशेंट को आईसीयू में रखना है, किसको वार्ड में रखना है, क्योंकि बेड्स की भी कमी हो गई है। ऐसा माना जा रहा है कि बेड्स की भी बहुत शॉर्टेज हो रही है और टेस्ट की भी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि इतना ओवरलोड हो गया है कि टेस्ट भी नहीं हो पा रहे हैं। तो चिंता करने वाली बात तो है।
क्योंकि ऐसा डेंगू काफ़ी साल पहले, करीब आज से 10-12 साल पहले, शायद 15 साल पहले हुआ था, जब इतना भयंकर था कि बेड नहीं मिल पा रहे थे और लोग काफ़ी मारे गए थे। क्या ये वही टाइप का सिनेरियो सामने आ रहा है? क्या ये बाकी इंडिया में जाएगा? सिर्फ मैं प्रे कर सकता हूँ कि भाई पूरे इंडिया में ऐसा ना हो, ठीक है, वहाँ पे हुआ है, वहीं पे सिमट के रह जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये हमारे अब कहीं ना कहीं मुद्दा कहाँ पे आ रहा है मैं आपको बताऊं, सफाई नाम की चीज़, पानी कहाँ पड़ा हुआ है, सफाई हो रही है नहीं हो रही है, आप अपने घर के आसपास देखिए। अगर आपको वहाँ पानी मिलता है पड़ा हुआ, कीचड़ है, साफ सफाई नहीं हो रही है, तो ये सब चीज़ें भी मायने रखती हैं, क्योंकि मच्छर तो पैदा होंगे। और मेरे अगल बगल तो भगवान ही मालिक है, मैं तो क्या बोलूँ, मैं तो कह कह के मर गया हूँ। मेरे कोई क्लिनिक पे आके देखे तो बाहर भाई साहब कुछ नहीं, और फिर आपस में लड़ेंगे, एमसीडी का है, फलाना है, ढिमका है। एनीवेज, सफ़र तो आम आदमी करता है, आम आदमी पार्टी नहीं, आम आदमी, सफ़र तो आम, आम आदमी ही करता है। और तो ये इशू सफाई से रिलेटेड भी हो सकता है, पानी इकट्ठा होने से भी हो सकता है, मच्छर से रिलेटेड भी हो सकता है, बारिश से रिलेटेड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अभी कारण पता चलेगा क्या है, ये लेप्टोस्पायरोसिस है, कुछ और है इन्फेक्शन, या मिक्स इन्फेक्शन है, बड़ा मुश्किल है। कई बार मैंने मिक्स इन्फेक्शन होते हुए देखे, एक ही पेशेंट में मैंने टाइफाइड, डेंगू, मलेरिया सब एक साथ होते हुए देखा है। सही बता रहा हूं, मैंने तीनों की मेडिसिन देनी पड़ती थी, टाइफाइड भी आ गया, ये भी आ गया, मलेरिया भी आ गया, तो क्या ये फैल्सीफेरम मलेरिया है? बड़ा मुश्किल है बता पाना। कुछ भी हो सकता है, डरा नहीं रहा हूं, लेकिन सजग रहिए। अगर हाई ग्रेड फीवर आता है तो तुरंत डॉक्टर के कॉन्टैक्ट में आइए। मेरे पास जो पेशेंट क्लिनिक पे आते हैं, मैंने वहां पे अपने क्लिनिक पे malarial antigen, dengue antigen, N S one antigen और साथ में तीसरा टाइफाइड एंटीजन, ये तीनों मैंने अपने क्लिनिक पे रखे हैं। हम पेशेंट को टेस्ट करके बिठा देते हैं जैसे ही पेशेंट आता है। मैं कहता हूँ आधा घंटा वेट कर लो, अभी रिपोर्ट बता देंगे। खुद देख के हम खुद बता देते हैं, करना कुछ होता नहीं उसमें, और टेस्ट भी सस्ते हो जाते हैं जब हम खुद करते हैं तो। और पंद्रह बीस मिनट में हम पेशेंट को बता देते हैं भाई तेरा ये रिजल्ट है। और कुछ पेशेंट में जहाँ पे उम्मीद भी नहीं होती वहाँ पे डेंगू निकला है, कहीं पे कुछ निकला है, तो ऐसे फ़ायदा होता है। मैं क्लिनिशियन को भी बोलूँगा कि अपने सेटअप पे ही रखें ये छोटे मोटे किट वाले जो टेस्ट होते हैं, हाथों हाथ करें, हाथों हाथ पेशेंट को बता दें कुछ है या नहीं है। और अगर पेशेंट ठीक नहीं होता तो उसको रिपीट भी कराने पड़ सकते हैं। और टाइफाइड का लिए बेस्ट जो टेस्ट है वो ब्लड कल्चर है। बाकी तो ठीक है, आपने टाइफिडोट करा लिया, विडाल करा लिया। डेंगू में शुरू में N S one antigen test है, बाद में फिर डेंगू सीरोलॉजी, डेंगू आईजीजी और ये सब एंटीबॉडी, ये टेस्ट भी आ जाते हैं। चलिए, और मलेरिया के मलेरियल एंटीजन टेस्ट है और या फिर मलेरियल पैरासाइट है जो स्लाइड बना के देखते हैं, तो ऐसा कोई टेस्ट है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये डेंगू टाइप का कोई वायरल फीवर है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। आप चौकन्ने रहिएगा और प्रे करता हूँ मैं आपके लिए और सबके लिए, क्योंकि अभी कोविड से ही शॉक से निकल नहीं पा रहे, अभी ये नई बीमारी सुन के शॉक वैसे भी लग गया है। Thank you very much. और सरकार को भी सोचना चाहिए कि वो साफ सफाई पे बहुत ज़्यादा ध्यान दें और पानी साफ आना भी बहुत ज़रूरी है, है ना।
सब कुछ ज़रूरी है दुनिया में, क्या ज़रूरी नहीं है। हेल्थ सबसे इम्पोर्टेंट है। शुक्रिया, बाय।